Welcome back to my YouTube channel once again. आज जो हमारा क्वेश्चन है वो ये है, four the power of x plus four the power of x is equal to one, find x हमें निकालना है इस इक्वेशन में। तो इसको अब हम स्टार्ट करेंगे। फर्स्ट हम लिखेंगे सोल्यूशन इसका। सोल्यूशन में क्या है हमारा, जो गिवन है वो four the power of x plus four the power of x is equal to one, ये हमारा गिवन है। फर्स्ट हम गिवन लिखेंगे। गिवन क्या है, four the power of x plus four the power of x is equal to one, ये हमारा गिवन है। इसी से हमें एक्स निकालना इस इक्वेशन से। तो हम अब दूसरा स्टेप लिखेंगे। दूसरे स्टेप में क्या लिखेंगे, इस गिवन को अब सॉल्व करेंगे, वही दूसरे स्टेप में लिखे। यहाँ पर अगर हम देखेंगे इस राइट लेफ्ट साइड में इक्वेशन फोर बेस इन दोनों का सेम है, इन प्लस पावर भी सेम है। तो इसको क्या हम लिखेंगे, इसको हम लिख सकते हैं two multiply of four the power of x, क्योंकि टू क्यों हमें मल्टीपल किया, ये दोनों सेम है, इनके बेस भी सेम है, तो इसलिए हमने टू लिखा मल्टीपल। अगर हम प्लस करेंगे ये फोर एट एक्स बन जाएगा, eight the power of x, तो वो भी यही इस फार्म ने हमने लिखा इसको इज इक्वल टू वन है। अब यहाँ पर अगर फोर हम देखेंगे, फोर का हम पावर फार्म में भी लिख सकते हैं, तो क्या लिखेंगे फिर, x two multiply of two power of two, two two ज़ार फोर, वो भी सेम बन जाएगा फोर, और अपना एक्स है पावर, तो हमने कुछ नहीं किया, फिर सिर्फ फोर को पावर फॉर्म में लाया, इज इक्वल टू वन। अब देखते हैं in case of multiplication, multiplication में जब बेस सेम होता है तो पावर्स का ऐड होता है, तो इनको पहले हम इनको मल्टीप्लाई करते हैं, फिर उस तीसरे स्टेप में, चौथे स्टेप में हम लिखेंगे वो स्टेप क्या लिखेंगे, खाली हमको मल्टीप्लाई इनको करना है, पावर्स को मल्टीप्लाई करना है। क्या लिखेंगे फिर, two power the two x is equal to one. अब बन गया हमें बेस दोनों का सेम है, इनके साथ मल्टीप्लिकेशन, तो पावर्स का ऐड हो जाए। तो क्या लिखेंगे, two the power of one इसका है और प्लस टू एक्स है इसका है, इज इक्वल टू वन। वो एक स्टेप ऐड करते हैं इसमें, हम लिख सकते हैं two the power of one plus two x is equal to one को हम लिख सकते हैं two the power whole power zero, वो भी यही बन जाएगा वन, क्योंकि जिसके भी ऊपर पावर ज़ीरो होगा वो वन के बराबर होता है। Anything raise power zero is equal to one के बराबर होता है। अब क्या लिखेंगे हम यहाँ पर, जब बेस होता है same come in case of is equal to form में, यहाँ पर भी टू बेस है, यहाँ पर भी टू है बेस है, तो पावर्स का कंपेयरिंग होता है। अब हम कंपेयरिंग करेंगे क्योंकि यहाँ पर दोनों का बेस सेम है, in case of is equal to comparing करते हैं पावर्स का, अब क्योंकि बेस इनका सेम है, इज इक्वल टू कंपेयरिंग किया हम इन दोनों को तो क्या आएगा one plus two x is equal to zero, क्योंकि यहाँ पर टू का पावर जो ज़ीरो है। तो अब एक्स का वैल्यू निकालते हैं, एक्स को हम यही रखेंगे और जो बाकी है उनको राइट साइड में लाएंगे। ये प्लस है, ये माइनस बन जाएगा वन, और ये मल्टीप्लिकेशन ये डिवाइड हो जाएगा टू। ये हमने एक्स का वैल्यू निकाला है।
इसी के साथ ये क्वेश्चन भी ख़त्म हो गया। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना। Thank you for watching this video.